सीटेट को पार करने के लिए 5 सबसे अहम मूल मंत्र होते हैं आज हम इन 5 वूल मंत्र पर आपके साथ चर्चा करेंगे और आप ये भी जानेंगे ये 5 वूल मंत्र हमारे लिए किस प्रकार शुप करना है जी हाँ, आप अगर पहले से सीटेट पास हैं तो आप जानते होंगे और अगर नहीं पास हैं और आप चाहते हैं एक अई बार में इस बार हरा हल में सीटेट पार हो जाए ताहिए इन पाचो मूल मंत पर काम करते हैं पहला आपको NCRT के दावोगों फोकस करना है और उसके बाहर आपको खत्ता ही नहीं पढ़ना है चाहें C الت he tonight की notes हो, चाहें C को पूरियर के से हल करना है और उसके बाहर पंस्टीव वर्ड को अच्छे से समझना है और जानना है आप कुछ लोगी क्याते हैं कि सीटेट यूपीटेट एक गही जैसा होता है इस विचार धारा से बहार निकलिएगा और यानिएगा यूपीटेट और सीटेट में जमीर आसमान का फर्क होता है और सीटेट आपके आने वाले भरती परिच्छों में कुछ जैसे एंसियत पी छिन जाएगे और आपको पता भी नहीं चलेगा कब आपका समय खतम हो गया एक सो पचास में इसलिए ऑनलेन प्रैक्टिस करिएगा जिसके लिए इलर नहीं को दूर्गेश का अप्लिकेसा ने प्लेश्टोर से डौनलोड करिएगा वहां पे आपको डेर सारे कॉस्चन सबसे पाच्वा जो मूल मंत्र है वो यह याद रखेगा कि सीटेट को सीटेट की तरह पढ़ना है उसमें बहुत सारी सब्दावली ऐसे हैं जिनको आपको जनना है बच्चे को मारना नहीं है डाकना नहीं चलाना नहीं है उसे हमेशा अपस्राहिट करना कभी सकते हैं और अच्छे अंकों के साथ और चाहें तो आप इलनी विद्दुर्गेश पर मेरी क्लासेश भी पढ़ सकते हैं जो निसुर्क आपको मिलता रहेगा घर बैटकर आप जिसके लिए बहत्ता त्यारी कर सकते हैं अब एकी बार सीटेट पार क्योंकि सीटेट को हम ट्विटर यूट्व इलनी विद्दुर्गेश हैं साथी साथ घर बैठे आप एंसीटेट पैटन के सभी नोट्स मंगा सकते हैं जो नीचे स्क्रोल चला है यह इलनी विद्दुर्गेश का नंबर आप जोड़ कर बात कर सकते हैं वहां से भर बैठकर आप नोट्स पर आप निशूल क्लासेज आपको मिलती रहेंगी देशित में वास्ठित में क्योंकि अभी की बार सीटेट पार तो आप सभी साथ दीजेगा हम आपको पैड़ा जरूर देंगे आप सभी का थाएंक्यूं वीडियो को शेर करिएगा लाइक नहीं के तो लाइक करिएगा चैन जाइब जाइब